हेलो स्टूडेंट, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं BSc first year maths second paper, minor maths second paper, ठीक है। तो बी BSc first year के और वीडियोस देखने के लिए चैनल की प्लेलिस्ट पर जाइए, क्रम से क्वेश्चन सॉल्व करवाए गए हैं यूनिट बाय यूनिट। ये अपनी यूनिट थर्ड स्टार्ट की थी हमने, इसके पहले आप लोगों के लिए NishchitSamakalKePragun के फॉर्मूला लिखवाए हुए हैं। आप लोग प्लेलिस्ट में जाइए और सबसे पहले तो फॉर्मूला याद करिए, ठीक है, जो NishchitSamakalKePragun होते हैं, ठीक है। और इसके आगे हम आप लोग के लिए पूरे जो समाकलन के बेस्ड फॉर्मूला होते हैं वो हम आप लोग के लिए वो भी बता देंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। अभी केवल NishchitSamakalKePragun जो कि यहाँ पे यूज होने वाले हैं। अभी ये अपन यहाँ पे सिंपल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि आप लोग ट्वेंटी में भी देख सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन फर्स्ट है, हल कीजिए integration zero to pi by four tan square x d x, इसको सॉल्व करना है, ठीक है। क्वेश्चन सेकंड है अपना integration eight to fifteen d x upon x minus three under root x plus one, ठीक है। तो दोनों ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, और इजी भी हैं, हम आप लोग के लिए बता रहे हैं। पहले फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जिसमें समाकलन का के फॉर्मूला लगेंगे, लगेंगे, ठीक है। आप लोग ये क्वेश्चन इलेवन ट्वेल्थ में भी कर चुके हो समाकलन के आधार पर। तो पहले फर्स्ट वाला करते हैं, यहाँ पे जो कुछ दिया है सबसे पहले इक्वेशन दी हुई है वो लिख लेते हैं, और आप लोग के लिए वीडियो के एंड तक बने रहना है ताकि आप लोग के जो डाउट है वो क्लियर हो जाए। फर्स्ट है अपना zero to pi by four tan square x d x, ठीक है। इसको सॉल्व करना है तो देखो सबसे पहले इसको माना I is equal to अपना दिया हुआ है zero to pi by four tan square x d x. अब देखो यहाँ पे एक सरसमीका होती है टेन स्क्वायर एक्स की, तो टेन स्क्वायर एक्स की सरसमीका क्या होती है, देखो हम जो नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे उसमें आप लोगों के लिए सारी सरसमीका लिखवा देंगे और सारे के सारे जो फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है समाकलन में वो भी लिखवा देंगे। यहाँ पे एक सरसमीका होती है चूंकि tan square x is equal to sec square x minus one, ये होती इस प्रकार से है, one plus tan square x को लिखा जाता है सेक स्क्वायर एक्स, लेकिन यहाँ पे वैल्यू टेन स्क्वायर एक्स की चाहिए ना, तो इसका पक्षांतर कर देते हैं, ठीक है। वन को इस साइड ले आएंगे तो sec square x minus one हो जाएगी, ठीक है। ये होती है सरसमीका के प्रयोग से इंटीग्रेशन, ठीक है। तो वैल्यू पुट करते हैं टेन स्क्वायर एक्स के स्थान पर zero to pi by four जो करते हो यहाँ पे sec square x minus one रख सकते हैं, और अपना क्या चल रहा है डी एक्स इंटू में चल रहा है, ठीक है। अब इंटीग्रेशन देखते हैं सेक स्क्वायर एक्स, यहाँ पे इसको अलग अलग इंटीग्रेशन भी कर सकते हैं आप लोग। इसका मतलब अलग अलग इंटीग्रेशन कैसे करना, देखो zero to pi by four Sec square x d x, और अपना माइनस लगा हुआ है तो minus zero to five by four, यहाँ पे वन डी एक्स। अब देखो यहाँ पे जो इंटीग्रेशन के जो फॉर्मूला होते हैं, चूंकि आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो, चूंकि sec square x d x is equal to होता है अपना टेन एक्स होता है, and integration one d x is equal to होता है अपना एक्स। ये दोनों फॉर्मूला लगेंगे तो इसके स्थान पे क्या लिख सकते हैं, टेन एक्स और इसको एक्स। इसका इंटीग्रेशन क्या होता है, टेन एक्स, और इसका इंटीग्रेशन एक्स होता है, ठीक है। तो इसका क्या आया था अपना, टेन एक्स आया था, ठीक है। और लिमिट अपनी क्या चल रही है, zero to pi by four minus x है इसका इंटीग्रेशन और इसकी limit zero to pi by four. अब लिमिट अप्लाई करते हैं तो अपर लिमिट पहले रखते हैं, फिर लोअर लिमिट माइनस में रखते हैं, ठीक है। तो tan pi by four minus, अब ये लोअर लिमिट जीरो यानी टेन जीरो हो जाएगा, माइनस एक्स, एक्स के स्थान पे पाई बाई फोर, यानी लिमिट कहाँ अप्लाई करनी पड़ती है, एक्स में, ठीक है। जो एक्स की लिमिट होती है, एक्स की ये लिमिट कहलाती है, अपर लिमिट और lower limit. Pi by four minus zero, upper limit अपनी पाई बाई फोर माइनस में लोअर लिमिट यानी जीरो, एक्स के स्थान पे जीरो रखेंगे तो जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखो टेन पाई बाई फोर यहाँ पे आएगा, ये तो टेन जीरो की वैल्यू क्या होगी अपनी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। माइनस अपना क्या बचा, पाई बाई फोर, ठीक है, इतना क्लियर है। अब देखो टेन पाई बाई फोर क्या कहलाता है, टेन फोर्टी फाइव, टेन पैंतालीस, टेन पैंतालीस की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, ठीक है। तो इसके स्थान पे वन लिख सकते हैं, one minus pi by four, ये हो जाएगा आप लोग का आंसर, यानी फर्स्ट क्वेश्चन अपना सॉल्व हुआ। अब आते हैं सेकंड पर। अब सेकंड अपना क्वेश्चन ये है, ठीक है, ठीक है, इसको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले तो जो कुछ दिया है वो लिख लीजिए, इंटीग्रेशन, ठीक है, d x upon x minus three under root x plus one. अब देखो यहाँ पे एक चीज होती है, इसको टी के रूप में बनाना पड़ेगा। अब देखो यहाँ पे टी किसको मानेंगे, इसको मान लेते हैं टी, क्योंकि ये अंडर रूट में है, यानी यहाँ पे माना t is equal to under root x plus one, ठीक है, ठीक है। इसको देखो अब ये अंडर रूट है, इस साइड अपन स्क्वायर लगा देते हैं तो अपना टी स्क्वायर, ठीक है, और यहाँ पे क्या बचेगा, एक्स प्लस वन, पक्षांतर कर दिया, यहाँ पे अंडर रूट है, इस साइड आएगा तो स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे इसको क्या लिख सकते हैं, x is equal to t square minus one लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे डी एक्स की वैल्यू चाहिए पड़ेगी, तो इसका डी एक्स यानी अवकलन कर देते हैं एक बार। जब अवकलन करेंगे टी के सापेक्ष तो अपना क्या हो जाएगा टू टी, और ये अपना क्या आ जाएगा डी टी, और ये अपना जीरो हो जाएगा क्योंकि वन के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो वो तो जीरो ही रहेगा। अब देखो यहाँ पे dx की वैल्यू आ गई, अब लिमिट भी, अब जब t की वैल्यू, जब t को माना है तो ये लिमिट भी चेंज होगी। जब जो जो ये लिमिट है अभी क्या की लिमिट दी हुई है x की, अब लेकिन यहाँ पे t ले लिया है तो t की लिमिट बनानी पड़ेगी। अब देखो लिमिट कैसे चेंज होगी, अभी ये लिमिट x की दी हुई है लेकिन अपन ने पूरा समीकरण t के रूप में बनाया ना तो t की लिमिट लेनी पड़ेगी। जब आप लोग x बराबर क्या रखोगे, आठ रखोगे, तब यहाँ से t की वैल्यू क्या आएगी, तब t is equal to क्या आएगा, यहाँ x is equal to आठ रखते हैं, आठ और एक नौ, t का वर्ग यानी तीन, t की वैल्यू क्या आ जाएगी तीन। जब x बराबर आठ लोगे तो t की बराबर तीन, यानी यहाँ पे x बराबर आठ रखोगे तो t का मान कितना आएगा तीन। तथा जब अब दूसरी लिमिट क्या लेनी है पंद्रह, जब x बराबर आप लोग पंद्रह रखोगे तब t की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ पे पंद्रह रखोगे तो t की वैल्यू अपनी फोर आ जाएगी। ठीक है, इतना क्लियर है लिमिट के लिए। अब पूरा समीकरण आप लोग t के रूप में बनाओगे। ठीक है, अब देखो लिमिट, अभी लिमिट भी अपन ने यहाँ पे चेंज कर ली। जब x बराबर क्या रखा आठ तो t का मान कितना आया तीन, तथा जब x का मान पंद्रह था तो तब t का मान कितना आया चार, तो ये लिमिट अप्लाई कर दें। अब dx के स्थान पे क्या रखना है, टू टी डी टी रखना है। ठीक है, अब देखो x minus three, x की वैल्यू क्या मानी यहाँ पे t स्क्वायर माइनस वन, तो यहाँ पे t स्क्वायर माइनस वन और अपना ये माइनस थ्री हो जाएगा। Under root x plus one is equal to क्या माना था t, तो इंटू में अपना क्या आ जाएगा t आ जाएगा। ठीक है, इतना क्लियर है। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं। थ्री बाई फोर जो कहते हो टू टी और अपना डी टी हो जाएगा। यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो टी स्क्वायर माइनस फोर आ जाएगा इंटू टी, टी से टी अपना कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा इंटीग्रेशन थ्री, सॉरी ये जीरो नहीं है यहाँ पे थ्री टू फोर है। ठीक है, और अपना क्या बचा two into D T upon t square minus four, इतना बचा। अब टू को आगे ले लेते हैं, यहाँ पे टू जब आगे ले लेंगे तो अपनी limit two D T upon, अब देखो यहाँ पे क्या बन रहा है a square minus b square बन रहा है। आप लोग यहाँ पे लिख सकते हैं चूंकि a square minus b square is equal to a minus b और अपना ए प्लस बी। इसको आप लोग क्या लिख सकते हैं, दो का वर्ग लिख सकते हो ना चार को, तो ठीक है यहाँ पे टी माइनस टू हो जाएगा एक कोष्ठक में और अपना एक कोष्ठक में टी प्लस टू, यहाँ पे क्या बन जाएगा टी स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर बन जाएगा। तो आप लोग इसको टी माइनस टू और टी प्लस टू लिख सकते हो। इतना क्लियर है। अब देखो आगे क्या करना है, ये यहाँ पे मेन चीज समझनी है। ठीक है, यहाँ पे क्या करोगे आप लोग, इसको one upon t minus two, इसकी वैल्यू निकाल लेते हैं पहले, one upon t minus two और टी प्लस टू। इसको आप लोग क्या करोगे ए अपॉन, ऐसे क्वेश्चन आप लोग ने ट्वेल्थ में किए हैं, ठीक है, a upon t minus two हो जाएगा, इसको आप लोग b upon t plus two लिख सकते हो। ठीक है, इतना क्लियर है। अब देखो जब इसको आगे आप लोग सॉल्व करोगे तो आप लोग क्या कर सकते हो, यहाँ पे one upon t minus two एक कोष्टक में यहाँ पे टी प्लस टू हो जाएगा, इज इक्वल टू आप लोग क्या करोगे a into t plus two, जब इसका एलसीएम लोगे तो यहाँ पे टी माइनस टू और टी प्लस टू, ठीक है। जब टी माइनस टू से कट जाएगा तो इंटू में t plus two plus t plus two से टी प्लस टू यानी b into t minus two आ जाएगा। नीचे का नीचे से कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा अपना one is equal to a t plus two plus b t minus two कर दोगे, ठीक है। इतना क्लियर है। अब देखो ये कब करना पड़ता है, जब आप लोग के इस रूप में समीकरण बन रहा है तब आप लोग को इस प्रकार से इसको तोड़ना पड़ता है। इसको आप लोग समीकरण एक दे दीजिए, ठीक है। एक काम करिए आप लोग इसको समीकरण एक दे दीजिए और जो ये अभी आया है इसको आप लोग समीकरण दो दे दीजिए, क्योंकि इसका जो वैल्यू आएगी वो यहाँ पे रखनी पड़ेगी ना समीकरण एक में, तभी तो आंसर आएगा आप लोग का, ठीक है। अब जो समीकरण दो आया है यहाँ पे, यहाँ पे टी की जो वैल्यू होगी या तो माइनस टू होगी या तो प्लस के टू, क्योंकि बराबर में जीरो रखना पड़ता है, ठीक है। तो समीकरण दो में आप लोग क्या करोगे, टी बराबर ऋण दो रखोगे या टी बराबर धन का दो रखोगे, तभी आप लोग की ए और बी की वैल्यू आएंगी यहाँ पे, ठीक है। रखते हैं वैल्यू, जब t is equal to two रखेंगे तो one is equal to a two plus two यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा four plus b two minus two यानी जीरो हो जाएगा ये तो, तो वन इज इक्वल टू अपना फोर ए और ये अपना बी इंटू जीरो अर्थात ये तो जीरो ही हो जाएगा, तो four a is equal to अपना वन आएगा कि नहीं, तो यहाँ पे ए की वैल्यू क्या आ जाएगी वन बाई फोर आ जाएगी। इसी प्रकार आप समीकरण में टी बराबर ऋण का दो रखते हैं, ठीक है, टी बराबर ऋण दो रखने पर समीकरण में रखते हैं, वन अपना ज्यों का त्यों रहेगा is equal to a t के स्थान पर ऋण दो रखना है। अब धन दो धन का बी यहाँ पे ऋण दो और ऋण का दो हो जाएगा, यानी कि क्या कर सकते हो यहाँ पे अब वन इज इक्वल टू ये तो जीरो इंटू ए हो जाएगा प्लस बी इंटू माइनस का फोर हो जाएगा, अर्थात बी इज इक्वल टू आप लोग क्या ले सकते हो वन अपॉन फोर माइनस का। तो ये जो इक्वेशन यहाँ पे बनाई थी यहाँ पे ए और बी की वैल्यू पुट करते, ए की वैल्यू अपनी प्लस का वन बाई फोर आया है और अब वन अपॉन में अपना क्या टी माइनस टू प्लस यहाँ पे माइनस वन बाई फोर आई है इसकी वैल्यू बी की, तो one upon t plus two, ठीक है। सभी ए और बी की यहाँ पे वैल्यू पुट करें तो आप लोग क्या ले सकते हो, दोनों से वन बाई फोर कॉमन आ रहा है तो अंदर क्या बचेगा one upon t minus two, यहाँ पे माइनस प्लस माइनस का माइनस हो जाएगा ना, तो one upon t plus two, ठीक है। ये वैल्यू आप लोग को क्या करना है समीकरण एक में रखनी है। ये काय की वैल्यू आ गई one upon t minus two t plus two की। अब यहाँ पे समीकरण एक से तो समीकरण एक अपना कैसा था, जी integration zero to fifteen, sorry eight to fifteen d x, यहाँ पे ऐसा था ना, तो one upon t minus two और टी प्लस टू की वैल्यू निकाल ली है अपन ने। तो इंटीग्रेशन थ्री टू फोर, अरे यार सॉरी ये ज़ीरो की आदत है ना इसलिए, थ्री टू फोर, इसकी वैल्यू अपनी क्या आई one upon four, one upon t minus two, ठीक है, minus one upon t plus two, और अपना होल अपनी डी टी, ये यहाँ पे इसकी वैल्यू पुट कर दी क्योंकि ये निकाला है ना one upon t minus two t plus two की value one by four into one upon t minus two minus one upon t plus two. अब वन बाई फोर को आगे ले लेते हैं तो two into one by four और अपना integration three to four one upon t minus two minus one upon t plus two अपना डी टी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इंटीग्रेशन करते हैं तो एक चीज आप लोग याद रखिएगा, एक इंटीग्रेशन का फॉर्मूला होता है one up integration one upon x d x को आप लोग क्या लिख सकते हो, लॉग एक्स, ठीक है। ये अपना टू टू जा फोर हो जाएगा, यानी अपना क्या आ जाएगा वन बाई टू। यहाँ पे देखो अब एक चीज, हाँ वन अपॉन एक्स को आप लोग लॉग एक्स लिख दोगे, यानी कि log t minus two minus log t plus two, क्योंकि ये वन अपॉन एक्स के रूप में दिया है ना, और अपनी लिमिट क्या चल रही है थ्री टू फोर चल रही है। अब देखो चूंकि आप लोग क्या ले सकते हो लॉग एम ऋण log n is equal to क्या होता है लॉग एम अपॉन एन होता है, ठीक है। ये यहाँ पे करना है वन अपॉन टू जो कहते हो इसको आप लोग क्या ले सकते हो लॉग एम की value t minus two upon n की वैल्यू टी प्लस टू और अपनी लिमिट थ्री टू फोर। अब अपर लिमिट पहले रखनी पड़ती है, माइनस को लोअर लिमिट यानी छोटी वाली लिमिट माइनस में रखनी है, रखते हैं लिमिट अप्लाई करते हैं तो वन अपॉन टू जो कहते हो लॉग पहले ये चार रखेंगे टी के स्थान पे, चार ऋण दो अपना क्या जाएगा दो, अब चार टी की जगह चार और दो छः हो जाएंगे, माइनस जो छोटी लिमिट होती है वो माइनस में रखनी पड़ती है। टी के स्थान पे अब क्या रखना है तीन रखना है, तो लॉग तो ज्यों का त्यों रहेगा, टी के स्थान पे तीन, तीन में से दो जाएगा अपना एक बचेगा, तीन और दो अपना क्या हो जाएगा पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब देखो आप लोग फिर से वही वैल्यू बन गई ना, लॉग एम ऋण लॉग एन बन गया, तो इसको भी आप लोग लॉग एम अपॉन एन लिख सकते हो ना, तो वन अपॉन टू जो कहते हो लॉग एम यानी कि टू अपॉन सिक्स अपॉन में एन वन बाई फाइव हो जाएगा, वन बाई टू जो कहते हो लॉग हो जाएगा। इसको आप लोग कैसे करोगे two by six into five by one हो जाएगा।
इसको काट देते हैं, दो एकम दो, दो तीन छः हो जाएगा, क्या बचेगा वन बाई टू, तो जो कहते हो लॉग पाँच एकम पाँच, तीन एकम तीन, ये हो जाएगा आप लोग का आंसर। ठीक है, इस प्रकार से ये क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ते हैं। यहाँ पे इसको तोड़ना पड़ता है गुणनखंड। अगर आप लोग के कुछ भी गुणनखंड ए अपॉन में बन रहा है और बी अपॉन में बन रहा है तो इस प्रकार से क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। तो वीडियो के, वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आए तो please like share and comment जरूर करिएगा। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये वाला क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट है, इसलिए हमने आप लोग के लिए करवाया है। Thank you.